नमस्ति प्रणाम हमके साहिए लाल यादो सबके पैश्यों के प्रणाम करणा हूँ आज सुबह आँख खुलते ही कि इतनी दुख भरी मैसेज मिला मुझे कि समझ में नहीं है कि हम क्या करें सिजन 13 में हमारे बहुत अजीज मित्र और हमारे दोस्त भी और एक बड़े भाई की तरह सिधार्ट सुखला जी का जब नील सुनने को मिला तो अकीनी नहीं हो रहा था खुद पर कि ऐसा हो सकता है क्योंकि मैं सिजन 13 में हमारी लड़ाईयां भी दोनों भाईयों के हुई वो प्यार के लड़ाईयां थी और मैं जब सिजन 13 के बेग बोस से बाहर आ रहा था तो सबसे ज़्यदा अफसोस सिधार्ट सुखला जी को ही हुआ था तो कि मैंने को बाबा बोलता था और हमारी कोई पहले से पर्चे नहीं थी लेगी बेग बोस के सिजन 13 में हमारी मुलकात उनसरों वो बड़े अच्छे इंसान भी थे अपनी कोई भी बात नि धड़क बोलते थे और इस उम्र में जाना यह कुछ अजीब सा लगा तो क्या बोल सकते हैं बस मैं पर्वान सही प्रात ना करोना कि उनके आत्मा कुसांती है और ऐसे लोगों को इतनी जल्दी मत बुलाओ इस वड़की अभी बहुत कुछ करना था इस इंडिस्ट्री को बहुत आसा थी उनसे हम सब को आसा थी एक अच्छी परस्णालिटी के स साथ अपने जीवन को चला रहे थे हैं मैं उस मां को साधर प्रणाम करता हूं क्योंकि आज उस मां पर क्या गुजर रही होगी क्योंकि मैं सिदार्थ बाबा के मां से भी मिला था जर फाइनल में में गया था तो बड़ी प्यारी है वो और मां हम सब हैं आपके सांथ बिलक कि हमेशा खड़े रहेंगे तो दिल से एक दुख भरी बात है क्या बोल सकता हूं मैं बट मैं इश्वर सही प्रातना करूना की भगवान ऐसे अच्छे लोगों को और इतने जंदिमत बलाई है यह धरती शुनी-शुनी हो जाती है थैंक यू